हम यहां पर अब प्रैक्टिस नंबर फॉर में जो पोईट्री के आपके क्वेश्चन और आंसर से उन पर डिस्कस करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर पहला देखिए प्रैक्टिस 4 में प्रैक्टिस सेट नंबर 4 में पहला क्वेश्चन है है number second हमारा है crow और तीसरा है form of snow याने particles of snow जिसे dust of snow ही कहा है कभी ने in the poem the crow and the hemlock tree represent sorrow इसमें से दो चीज़े जो है crow और hemlock tree जो crow और hemlock tree है वो किसको प्रदर्शित करते हैं वो sorrow याने दुख को प्रदर्शित करते हैं the form of snow यहाँ पर आपको थोड़ा सामेंड करना पड़ेगा यहाँ पर आप लिख लीजेगा the form of snow तो अगर आप यहाँ पर थोड़ा सामेंड करिएगा और यहाँ पर आप लिखेंगे the form of snow है ना the form of snow the form of snow is strange for joy तो आपको यह जोड़ लेना है यहाँ पर the form of snow is strange for joy यहने जो dust particle of dust है form of snow है वो किसको प्रदर्शित करते हैं ज्वाए को यह सारा कुछ नीचर को प्रदर्शित किया है किसने dust of snow में रौवर्ट फ्रास्ट नहीं है question number अगला ठीक question number two पर आपन चलते है question number two है हमारा why did why did custard cry for a nice safe case why is the dragon why is the dragon called cowardly dragon चलिए इसका answer देखते हैं ठीक custard custard cried for a nice safe case तो custard जो है वो रौया किसके लिए रौया एक nice और safe case के लिए case याने होता पिंजरा पिंजरे को हम case कहते हैं ठीक है because it was a coward क्योंकि वो क्या था बड़ा बड़ा दर्पोंक था दर्पोंक को English में कहते हैं coward तो वो बड़ा दर्पोंक था इसलिए उसने क्या किया कि एक सुरक्षित और एक सुन्दर पिंजरे के लिए वो रोने लगा it is called a cowardly dragon ये कहा जाता है cowardly dragon because everybody else in the house was brave क्योंकि इसको छोड़ करके किसको छोड़ करके कस्टाइट को छोड़ करके ठीक बागी सभी लोग जो घर में थे वो सब बहादुर थे और ये बस एक डर्पोंक बेखती था इसलिए इसको cowardly dragon कहा गया है अगला question number three why does the poet say I would not intrude on him why does not he offer him money to buy another ball फिर एक बार the ball point से हमारे पास प्रशन है जिसमान से पूछा गया है कि बताईए क्यों कहता है point कि मैं intrude, intrude मतलब मैं बिलकुल बीच में नहीं बोलूँगा और नहीं मैं दूसरी gain खरीदने के लिए उसको पैसा दूँगा क्यों ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए the poet says I would not intrude on him because he wants the boy to learn the meaning of loss क्योंकि वो उस बच्चे को सिखाना चाहता है क्या meaning सिखाना चाहता है कि जो loss होता है उसकी कीमत क्या होती है जब हमारे हां से कोई चीच खो जाती है तो हमें कैसा लगता है और हम उसकी कीमत कितनी करते हैं कितनी समझते हैं यह चीज समझाने के लिए पोएट उसको ना तो अगली बॉल खरीदने के लिए पैसे देता है ना ही उसको कुछ बोलता है कि तुमारी बॉल क्यों खो गई ना उससे मनाता है तो इसका मतलब कि वह सिखाना चाहता है एक पार्ट किसको बच्चे को कि क्या मतलब होता है लॉस का तो वो दूसरी गेंद खरीदने के लिए उसको पैसे भी नहीं देता है कि जो पैसा है और एक अधर दूसरी हमने उसको बॉल भी देती तो ये उसके सामने क्या हैं सब वर्दलेस हैं कोई मूल नहीं है उनका क्यों क्योंकि जो गेंद उसे खेल रहा था वो उसे बड़ी प्रिये थी अब वो गेंद जियों कीते हो बापस नहीं आ सकती ठीक तो यहाँ पर उस लॉस को समझाने के लिए कभी ने उसको ना तो इंट कर लीजिए निश्यत रूप से आपको दो दो नंबर के दो क्वेस्टन आने हैं पोईटरी के आपको तीन क्वेस्टन दिये जाएंगे और तीन क्वेस्टन में से आपको दो चुन करके करना है ठीक तो अब हम अगले वीडियो में आपको लाने वाले हैं सेंटल आइडिया of the poem सारे poem किसके central idea को लेकर हमाँ आएंगे Thank you